हेलो अब्रिवन आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप एक एमेल अकाउंट से मल्टिपल यूटूब चैनल बना सकते हैं तो सबसे पहले यहां पे आपको राइट कॉर्णर में आपका यूटूब चैनल है उस पे क्लिक कर लेना है जिस भी एमेल नाम रखना है यहां पर अपने यूटूब चैनल का आपको नाम डालना पड़ेगा तो यहां पर जो भी आपको रखना वह आप रख सकते हैं तो मैं यहां पर टाइप कर लेता हूं और हमें यहां पर यहां पर चेक बॉक्स पर क्लिक कर लेना है और यहां पर हमें सेकेंड लगें तो देख सकते ही हैं हमारा YouTube जो है वह वह क्रियेट हो चुका है कि यहां पर दिखा रहा है no subscriber और यहां पर देख सकते हैं Switch account करेंगे तो यहां पर दिखेगा हमारा जो पहला channel है grace guy और सेकेंड चैनल जो मैंने अभी create किया है और यहां पर हम 활ESおお हो रहा है देख सकते हैं यहां पर जो यूटूब इस्टूडियो है यहां में वेलकम कर रहा है तो हमें यहां पर कांटिन्यू कर लेना है और यहां पर चैनल पर हमें दिखा रहा है कि करेंट सब्सक्राइबर जो वह जीरो है अभी यहां पर कोई भी वीडियो अप्लोड नह है यहां पर सारी चीजे हमें इंडिकेट कर रहा है बता रहा है और हमें यहां सेटिंग पर क्लिक कर लेना है और यहां चैनल के option पर क्लिक कर लेना basic information में हमें यहां पर अपना country select करना है जिस भी country में आप रहते हैं वह को country ब्रात को olurs करना है ओर यहां पर जो keyword है और हमें यहां पे अड़ करना है keyword आपको अईसे डालना है कि जो भी आप अपने यूटीब चैनल पर जो भी content डालते हैं या पि जो जो भी keyword रखना है तो आपको रख सकते हैं अपने वीडियो के basis पर तो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ Photoshop, Adapt Photoshop Tutorial and Adapt Illustrator जो भी है और यहाँ पर मैंने और मुझे यहाँ पर डालना है Adapt After Effects का तो मतलब basically मैं यही सब वीडियो डालने वाला हूँ इस पर तो मैं मतलब आप जो भी content डालेंगे अपने YouTube चैनल पर आप वही keyword यहाँ पर डालना है तो यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ After Effects का जो भी टुटोरियल है वह भी मैं डालूँगा तो After Effects का वीडियो तो आपको अपना जो चैनल है आपको वह भी डालना चाहिए इसमें जो भी आपके चैनल का नाम है और जो भी मैं यहाँ पर सौट वीडियो भी डालने वाला हूँ यहाँ तो मैं सौट का भी यहाँ पर keyword देता हूँ और अपना यूटूब चैनल का नाम भी यहाँ पर डाल दी यह करने के बाद हमें यहाँ पर advanced setting में चले जाना है यह यहाँ पर देख सकते हैं do you want to set your channel as you made for kids यह बता रहा है अगर आप अपने मतलब की YouTube चैनल पर जो भी content डाल रहे हैं अगर आप बच्चे के लिए डाल रह है ठीक है तो आपको first वाला option पर click करके यहाँ पर save करना पड़ेगा अगर बच्चों का content नहीं डाल रहे हैं तो आपको second वाले option पर click करके हमें यहाँ पर save करना पड़ेगा ठीक है और यहाँ पर Google Adsense account होता है वह यहाँ पर link करने के लिए बोड़ रहा है और यहाँ पर feature eligibility यहाँ पर जाना है जो हमारा standard feature है वो हमारा already enabled है हमारा second वाला जो option है उसको हमें यहाँ पर अपना number verify करना है हमें यहाँ पर अपना number type कर लेना है और get code पर click कर लेना है तो हमारे जो भी जो भी हमारा number है उस पर यहाँ पर OTP आने वाला है तो हमें OTP का थोड़ टाइम बेट करना पड़ेगा जैसे आपका OTP आता है आपके phone पर आएगा तो आपको OTP हाँ पर इंटर कर देना है और यहाँ पर आपको सेप कर देना है और यहाँ पर चूज हाओ टू ऐसे एडवांस फीचर तो यहाँ पर आपका देख रहे हैं आपको बता रहा है यूज वीडियो वेरिफिकेशन यूज ज्यूर वाले आइड़िफ रिफिकेशन एंट वेरिफ वेरिफ चैनल हिस्ट्री तो आपको थर्ड वाले59 पर क्लिक कर के आपको यहाँ पर नेफ्ट करना है यहाँ पर डान कर देना है ठीक है और हमें यहाँ पर सेव कर देना है तो देख सकते हैं हमारा सेटिंग वो जो है अलमोस्ट यहाँ पर सेव हो चुका है और यहाँ पर अपने अगर आपका जो भी इमेज आइकन चेंज करना है तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं अगर हमारे वीडियो आपको बसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू